तो आज इस सुपर संडे में हम करने वाले हैं जो आज का Leetcode कॉन्टेस्ट था, कॉन्टेस्ट का जो लास्ट वाला क्वेश्चन है, ठीक है, कॉन्टेस्ट नंबर लगभग 335 है और क्वेश्चन है कि 2585 नंबर क्वेश्चन है, number of ways to earn points, ठीक है। इसको मैंने देखो खोल लिया है। क्वेश्चन में क्या कहा गया है आप पढ़ लेना, मैं डायरेक्ट समझाता हूँ। देखो एक टारगेट में एक इंटीजर दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पर सिक्स है, एक हमें टू डी एरे दिया हुआ है या तुम वेक्टर कह लो, उसमें क्या है कि इस तरीके से दिया हुआ है। जो टू डी वेक्टर है उसके अंदर जो वेक्टर्स होंगे उनका साइज दो ही होगा, और वो जो दो साइज है वो क्या इंडिकेट कर रहा है वो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। वो दोनों क्या क्या इंडिकेट कर रहा है कि, कि जो पहला वाला है वो काउंट है कि कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन है, दूसरा वाला क्या है मार्क्स है, यानी कि छह क्वेश्चन है वो एक मार्क्स के, तीन क्वेश्चन है दो मार्क्स के, दो क्वेश्चन है तीन मार्क्स के। अब तुम्हें क्या करना है कि टारगेट जो दिया हुआ है नंबर, तुम्हें इतने नंबर अचीव करना है, इतना नंबर तुम्हें लाना है। अगर इतना नंबर लाना है तो तुम्हें बताना है कि कितने तरीके से तुम ला सकते हो। जैसे कि तुम एक नंबर वाले छह क्वेश्चन है, छह को सॉल्व कर लो, एक तरीका। या तो एक तरीका है कि तुमने चार एक नंबर वाले सॉल्व करे, एक दो नंबर को सॉल्व कर दिया, छह नंबर मिल गए तुम्हें। एक नंबर वाले दो करे, दो नंबर वाले दो करे, तब भी छह मिल गया। एक नंबर वाले तीन करे, तीन नंबर वाला एक कर लिया, तब भी छह मिल गया, ठीक है। एक नंबर वाला एक, दो नंबर वाला एक, तीन नंबर वाला एक, तब भी छह मिल गया। दो नंबर वाले तीन करा तब भी छह, तीन नंबर वाले दो करा तब भी छह। तो टोटल जो वेज हो गए वो होगा सात। तो इस इंटीजर को हमें रिटर्न करना है, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन था, और यहाँ पर एक दिया हुआ एक चीज, इसमें क्या कहा गया है कि जैसे कि example if there are three question, यानी कि अगर तीन क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन है, इसको मान लो अगर तीन क्वेश्चन है तो पहले और दूसरे को करना और पहले और तीसरे को करना, दूसरे और तीसरे को करने को बराबर मानो, क्योंकि वो मतलब उसमें तुम अलग नहीं कर सकते कि पहला और दूसरे को करने को एक तरीका नहीं मान सकते। यानी कि अगर दो चूज कर रहे हो तो वो एक ही तरीका है, पहला तीसरा करो, कोई सा भी करो, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे तुम्हें कॉम्बिनेशन ढूंढना है, परमुटेशन नहीं, ये चीज ध्यान रखना है कि कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे बस वो बता दो, ठीक है। ओके बात, चलो मैं बात चलो मैं इसको लेकर थोड़ा सा तुम्हें समझाने की कोशिश करता हूँ, नोटपैड पे लेकर चलता हूँ। देखो ये तुम्हारा जो है वही वाला जो एरे था वही है। अब मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले देखो नॉर्मल, देखो अब तुम सोचो कि एक नंबर का छह है हमारे पास, एक नंबर के कितने हैं, छह क्वेश्चन है। तो तुम क्या कर सकते हो, तुम क्या करो, तुम ऑलरेडी एक एक करके सारे एक्सप्लोर करने की सोचो कि अगर मैं अगर मैं इस वाले में से जीरो करूं तो मेरे क्या होंगे, इस वाले में से अगर मैं वन करता हूं तो क्या होगा, इस वाले में से अगर दो कर लेता हूं तो क्या कंडीशन बनेगी, तीन करने पे क्या बनेगा, और चार करने पे क्या कंडीशन बनेगी, पांच करने पे क्या कंडीशन बनेगी, और छह के छह क्वेश्चन कर लूंगा तब क्या कंडीशन बनेगी, ठीक है। अगर तुम एक भी नहीं करोगे तो तुम्हारा तुम्हारा नंबर कितना होगा अभी, तो तुम्हें नंबर कितना मिला होगा, जीरो मिला होगा। अगर एक क्वेश्चन कर लोगे तो नंबर कितना मिला होगा, एक, दो कर लोगे तो दो, तीन कर लोगे तो तीन, चार कर लोगे तो चार, पांच क्वेश्चन कर लोगे तो पांच, छह क्वेश्चन कर लोगे तो छह, ठीक है। तुम्हें अब देखो, लेकिन अब जब तुम नेक्स्ट वाला करोगे तो तुम एक नंबर वाले जो है कर चुके हो, तो तुमने यहाँ पे यहाँ पे कब आए, जब तुमने डिसाइड किया कि एक नंबर वाले क्वेश्चन में ना एक भी नहीं करूँगा, फिर तुम आए दो नंबर वाले क्वेश्चन पर, दो नंबर वाले कितने क्वेश्चन से तीन, तो तुम या तो एक भी मत करो, एक कर लो, दो कर लो, या तीनों के तीनों कर लो। अगर एक भी नहीं करोगे तो अभी भी तुम्हारा नंबर जीरो रहेगा, एक कर लोगे, एक कर लोगे तो तुम्हें कितना नंबर मिलेगा, दो नंबर मिलेगा, दो कर लोगे तो चार नंबर मिलेगा, तीन कर लोगे तो छह नंबर मिलेगा, ठीक है, ठीक है। अब तुम इस वाले पे सोचो, इस वाले पे सोचो, अब तुम्हारे पास ए वाला एरे है, अब क्या है, दो क्वेश्चन है तीन नंबर के, तो तुम क्या कर सकते हो, एक भी मत करो, एक क्वेश्चन कर लो या दोनों के दोनों क्वेश्चन कर लो, एक भी नहीं करोगे तो अभी भी जीरो मिलेगा तुम्हें, एक कर लोगे, तीन क्वेश्चन है, हाँ दो क्वेश्चन है तीन नंबर के, तो एक क्वेश्चन करोगे तो तीन मिलेगा, दो क्वेश्चन करोगे तो छह नंबर मिल जाएगा तुम्हें, ठीक है, समझ में आ गया, ओके। अब तो तुम्हारे पास कुछ करने को है ही नहीं यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर तुम्हारे पास क्या चॉइस है, तुमने एक किया था, एक क्वेश्चन किया था, तुम्हारे पास अभी कितने मार्क्स है, दो मार्क्स है। अब तुम क्या कर सकते हो, वही वाला कर सकते हो, zero one two zero one two, zero करोगे तो अभी तुम्हारा मार्क्स दो था, दो ही रहेगा, वन कर लोगे तो पांच हो जाएगा, दो करोगे, यहाँ पर देखो अगर तुम दो क्वेश्चन करोगे, दो क्वेश्चन करोगे सोचो, तो तुम्हें मिलेगा कितना, छह, और पहले से कितना था दो, तो आठ होगा। तो इस वाले ब्रांच को हमें नहीं खोलना है, तो हम सबसे पहले चेक कर लेंगे कि अगर हमारा नंबर जो है, अगर हमारा नंबर जो है, अगर वो ग्रेटर देन जा रहा है हमारे टारगेट से, यानी कि सिक्स है, तो हम उस वाले ब्रांच को नहीं खोलेंगे, तो इस वाले ब्रांच को हम एक्सप्लोर नहीं करेंगे। इससे क्या होगा, हमारी रिकर्सन ट्री छोटी बनेगी, जो पॉसिबिलिटी हो ही नहीं सकती उसको हम पहले से नलीफाइड कर देंगे। ओके, देखो उसको पहले से हम नेग्लिजिबल कर देंगे, उसको खोलेंगे ही नहीं उस ब्रांच को। यानी कि पहले दो नंबर था, अब तुम अगर तीन नंबर वाले दो क्वेश्चन करोगे तो तुम्हारा टोटल नंबर आठ हो जाएगा, तो तुम इसको खोलो क्यों, क्यों खोलोगे इसको, नहीं खोलो, मत खोलो इसे, ठीक है। हाँ अब देखो अब क्या हुआ, इस चार वाले पे भी लगाओगे, इस चार वाले पे लगाओगे तो जीरो वाला कर सकते हो तो तुम्हारा चार ही रहेगा, और वन वाला कर सकते हो तो वन वाला करोगे तो तुम्हें कितना नंबर मिलेगा, तीन नंबर मिलेगा, तो सात है, तो तुम इसको भी एक्सप्लोर नहीं कर सकते, तो यहाँ पे तुम्हारा आंसर तो मिल ही नहीं सकता। इसको एक्सप्लोर कर सकते हो लेकिन यहाँ पे आंसर तुम्हारा चार ही रहेगा, तो चार तो तुम्हें चाहिए ना था, छह है, तो इस छह से तुम क्या कर सकते हो, तुम तीनों ब्रांच खोल सकते हो, जीरो वाला, वन वाला और टू वाला। जीरो वाला करोगे तो तुम्हारा छह ही रहेगा, वही आंसर होगा। वन वाला भी कर दोगे तो तुम्हारा नाइन हो जाएगा, इसको खोलोगे नहीं, इसको भी नहीं खोलोगे, तो तुम्हारा देखो यहाँ पर एक आंसर मिल जाएगा छह, यहाँ पर छह है तो ये भी एक आंसर है, यहाँ पर छह है तो ये भी एक आंसर है, ठीक है, और चार है तो आंसर नहीं है, तो यहाँ पर तक तो हमें दो आंसर मिले। तो यानी कि तुम देख रहे हो क्या कर रहे हैं हम, हम क्या कर रहे हैं कि जितने एक्सप्लोर हो सकता है सबको खोलो, बस एक कंडीशन चेक कर लो कि तुम्हारा जो नंबर तुम्हें मिल रहा है उस क्वेश्चन को करने पे कितना मिल रहा है, वो तो नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये तो रिकर्सन समझ में आ गया तुम्हें, ठीक है।
रिकर्सन समझ में आ गया? अच्छा रिकर्सन समझ में आ गया, लेकिन रिकर्सन जब बहुत बड़ा होता है तब तो तुम्हें पता है टीएल ही देता ही देता है। तब तुम क्या करोगे, तब तुम उसको जो है एक वेक्टर बनाओ या एक टू डी एरे बना लो, उसमें क्या करो उसको स्टोर करते जाओ, और फिर जब भी तुम ब्रांच खोल रहे हो, ब्रांच खोलने से पहले चेक करो क्या हम इस टाइप का ब्रांच खोल चुका हूँ। अगर खोल चुके हो तो डायरेक्ट ब्रांच ना खोल के तुमने जो एरे में उसकी वैल्यू स्टोर करा रखी है वो रिटर्न करना है। अगर तुम्हें डीपी नहीं आती शायद तुम्हें क्वेश्चन नहीं समझ में, अगर डीपी आती है तो तुम बहुत अच्छे से समझ जाओगे। इसका मतलब क्या है, जैसे कि मान लो क्या हो, डीपी में तो तुम्हें पता ही है, जैसे मान लो इस तीन के बाद मैं कोई ब्रांच खोलना चाहता हूँ, इसका मतलब अगला जो है करना चाहता हूँ, और क्या पता इस तीन के लिए मैं पहले ही सॉल्व करके रखा है, तो ब्रांच खोलने की जगह हम मैं क्या करूंगा, जहां पे भी स्टोर है इसकी वैल्यू कि इस तीन को ब्रांच को खोलने पे हमें कितने आंसर मिलेंगे, वो कहीं पे स्टोर अगर रखा है तो अगर स्टोर कर रखा है तो वही वैल्यू रिटर्न कर देंगे, तो इससे क्या होगा टीएल ही नहीं आता है, ठीक है। डीपी अगर आपने किया है तो आप इस क्वेश्चन को समझ सकते हैं, वरना आपको डीपी की बेसिक्स आने चाहिए, ठीक है। अच्छा, इसका हम अब कोड दिखाता हूँ, इसमें कुछ है नहीं, ज्यादा क्वेश्चन में कुछ है नहीं। अब तुम कोड देखोगे तो सिंपल समझ में आ जाएगा, अगर डीपी आता है थोड़ा बहुत तो। देखो सबसे पहले मैंने क्या किया, जो टारगेट था उसका साइज निकाल लिया, ठीक है, जो जो दिखा रहा हूँ बस वही देखना, पूरे में नजर मत मारना, ठीक है। अब मैंने क्या कहा कि डीपी चाहिए तो डीपी एरे भी चाहिए, डीपी एरे कैसा, टू डी एरे चाहिए, क्योंकि टू डी वेक्ट्रिक्स है तो उसका टू डी एरे ही चाहिए होगा तुम्हें, ठीक है, ओके। अब देखो क्या करना है तुम्हें, तो जो एरे चाहिए तो देखो डीपी एरे अगर चाहिए तो तुम्हारे कितने ब्रांच खुलेंगे, अगर पहले बार चूज करोगे ये, दो बार चूज करोगे तो जितना तुम्हारा टाइप का साइज है उतना तो तुम्हें चाहिए, तो, तो एन, एन साइज का तो चाहिए चाहिए, और हर एक के अंदर, हर एक के अंदर तुम्हारा कितना, मतलब वेक्टर के अंदर जो वेक्टर होगा उसका साइज कितना होना चाहिए, उसका साइज होना चाहिए जो भी तुम्हारी टारगेट वैल्यू है सिक्स है ना, तो सिक्स प्लस वन कर लो, टारगेट प्लस वन कर लो, और सब में माइनस वन से इनिशियलाइज कर दो। ये तो तुम्हारा वेक्टर का डिक्लेरेशन और टू डी वेक्टर कैसे डिक्लेयर करते हैं और कैसे उसमें इनिशियल वैल्यू डालते हैं वो है, वो नॉर्मल चीज है, माइनस वन सब में डाल दिया, ठीक है। अब हमने क्या किया, अब हमने अपना जो भी फंक्शन बनाना है उसको कॉल कर दिया। फंक्शन में हमने जो है इस डीपी एरे को भी पास किया, सब पास बाय रेफरेंस लिया, देखो टाइप्स को भी पास बाय रेफरेंस लिया है और डीपी को भी पास बाय रेफरेंस लिया है, ठीक है। पास बाय रेफरेंस लेना बहुत जरूरी है, ठीक है। अच्छा ये जो है इसको मैं बाद में समझाता हूँ, इन दोनों लाइन को बाद में समझाता हूँ। सबसे पहले जो नॉर्मल लाइन है यहाँ से समझाता हूँ, तो इन तीनों लाइन को बाद में समझेंगे, ठीक है, यहाँ से समझते हैं। सबसे पहले मैंने अपना आंसर को कितना बना लिया, सबसे पहले मैंने अपना आंसर को जो है जीरो बना लिया, ठीक है। अब देखो मैंने क्या किया, हमें क्या ब्रांच खोलना था, देखो हमने इस वाले लाइन को समझने की कोशिश करो, हमें जो है हर एक के लिए, जैसे देखो यहाँ पर क्या था, यहाँ पर छह क्वेश्चन थे एक नंबर के, तो हमने वही किया कि हम क्या करेंगे, अगर छह क्वेश्चन है एक नंबर के तो हम उसको कितनी बार खोलना चाहते हैं, हम उसको सात बार खोलना चाहते हैं कि जीरो वाला, एक वाला, दो वाला, तीन वाला, यानी कि एक भी क्वेश्चन ना करे, दो क्वेश्चन कर ले, तीन को, तो सारे ब्रांच कितने होंगे टोटल, कि छह को चूज करने के छह तरीके और एक ऐसा होगा जो जीरो वाला होगा, जैसे कि मैंने समझाया था देखो कि छह तो था इसमें, लेकिन हमने कितना ब्रांच खोला था, zero one two three four five six, तो टोटल सात हो गया ना। तो इसलिए हमें जो है सात साइज का चाहिए होगा और हमें सात बार ही खोलना पड़ेगा। तो हम देखो जीरो से लेकर कहाँ तक चला है, हम्म, कहाँ तक चला है, देखो देखो यहाँ तक चला है, type I zero into type I one, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, types I zero, I zero यानी कि सिक्स, और types I one, I one यानी कि तुम्हारा कितना हुआ वन, तो six into one, six into one, तो इतनी बार चला रहे हैं हम, यानी कि छह बार चलेगा, ठीक है। और उतनी बार चलेगा, और जीरो से लेकर छह बार चला तो लगभग सात बार चल रहा है। और हर बार कितना बढ़ना चाहिए, हर बार एक बढ़ना चाहिए, क्योंकि ये एक है, एक है, टाइप्स आई वन एक बार बढ़ना, एक बढ़ना चाहिए हर बार, समझ में आ गया, ओके। और देखो हम चेक कर रहे हैं कि जो भी हमारा आंसर होगा, देखो आंसर क्या होगा, आंसर तो वही होगा ना, जैसे आंसर जो है तुम्हारा टी में तुम स्टोर कर रहे हो आंसर को, देखो टी में स्टोर कर रहे हो, ये देखो टारगेट ना तुम्हारा टी में था, तो टी जो है टी में से जे माइनस करो, जैसे मान लो पहले सिक्स था, सिक्स था, तो तुम्हें कैसे पता चलेगा कि तुमने ज्यादा नंबर नहीं ले लिया। जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया था कि अगर आठ हो रहा है तो तुम उसको क्यों कंसिडर करोगे, इस वाले में आठ हो रहा है तो क्यों कंसिडर करोगे, तो वो कैसे पता चलेगा कि आठ, कैसे पता चलेगा कि जैसे तुम्हारा जो भी टी था, टी कितना था, सिक्स था, ठीक है, यहाँ पर जब टू आया तो तुम्हारा टू हो गया, अब तुम जब सिक्स जोड़ोगे तो एट हो रहा है, तो मैंने उसको माइनस करके जोड़ा है कि टी तुम्हारा पहले कितना था सिक्स, ठीक है, जब टू आया तो टी तुम्हारा कितना हो गया होगा, इस वाले ब्रांच में जब आया होगा, देखो टी इनिशियली सिक्स था, जब इस वाले ब्रांच में आया तो टी माइनस टू यानी कि टी हो गया होगा फोर। अब यहाँ पर टी देखो सम टू है, लेकिन टी हमने माइनस कराया तो फोर है, तो अब हमें फोर जहां पे भी मिलेगा वही वाला ब्रांच खोलेंगे, ठीक है। अब तुम फोर में से माइनस करोगे तुम सिक्स, मतलब समझो कि टी माइनस सिक्स अगर जीरो से बड़ा हुआ है यानी कि वो वैलिड है, जीरो या जीरो से बड़ा हुआ तो वैलिड है। माइनस करके देख रहे जैसे कि मान लो तुम्हारा सिक्स आ रहा है, तो सेवन आ रहा है कहीं पे भी कि सेवन आएगा, अगर तो तुम सेवन नंबर का एक क्वेश्चन करोगे तो सेवन आएगा, जबकि तुम्हें टारगेट सिक्स चाहिए था, तो तुम देखोगे seven minus target seven minus target कितना था सिक्स, सिक्स माइनस अगर तुम करोगे इसको तो वो माइनस में आ जाएगा, तो तुम्हें जीरो से बड़ा चाहिए था, माइनस वाला नहीं चाहिए था, क्योंकि अगर तुम्हें छह टारगेट चाहिए तुम सात नंबर वाला क्वेश्चन करोगे तो तुम्हारा वो वैलिड आंसर है नहीं, तो वही चेक करिए कि वैलिड है कि नहीं, जीरो या जीरो से बड़ा होना चाहिए तब वो वैलिड होगा। तब हम क्या करेंगे कि आंसर में क्या करेंगे, आंसर प्लस आंसर प्लस अब उसका नेक्स्ट वाला डीपी कॉल कराना पड़ेगा, और मॉड तो लेना पड़ेगा क्योंकि उसने पहले ही बोल दिया कि बाहर जा सकता है तो मॉड्यूलस ले लो, यहाँ पर ये देखो मॉड्यूलस लेना ही पड़ेगा, ठीक है, तो मॉड ले लिया। तो इस ये जो डीएफएस है रिकर्सन कैसे काम कर रहा होगा, ऐसे ही काम कर रहा होगा सेम इस तरीके से, सॉरी इस तरीके से काम कर रहा होगा कि जीरो चूज किया तो आगे वाला चूज करो, वन चूज किया तो उसके आगे वाला चूज करो, टू चूज किया तो उसके आगे वाला चूज करो, ये तो नॉर्मल रिकर्सन है। ट्री मैंने थोड़ा सा बना दिया, समझ जाओ, ठीक है, देखो आई प्लस वन किया, आई प्लस वन क्यों किया, आई प्लस वन इसलिए किया क्योंकि पहली बार इसको तो हो गया काम, पहली बार इसका काम सारा हो गया, अगली बार तुम इसमें से चूज करोगे तो आई प्लस वन, आई क्या है, ये जीरो है, आई प्लस वन क्या होगा, ए वाला, ए वाला वेक्टर होगा, ठीक है, तो I plus one comma zero, I plus one, I plus one comma zero होगा three, I plus one comma one होगा टू, उसी हिसाब से वो आगे चलेगा। आई प्लस वन अब यहाँ पे आई बन के आ जाता है, वो रिकर्सन है नॉर्मल, फिर वही चीज चलेगा, ठीक है। और लास्ट में रिटर्न जो भी आंसर में आया उस आंसर को तुम जो है आई कॉमा टी में तो रखना ही है तुम्हें, क्योंकि डीपी में इनिशियलाइज करना है और उस वैल्यू को रिटर्न भी करना है, ठीक है। तो आंसर में जो भी आया उसको पहले डीपी में इनिशियलाइज कर लिया, ये डीपी का छोटा सा पार्ट है कि पहले वैल्यू को उसमें डाल दो आई कॉमा टी में, ठीक है। आई कॉमा टी में इसलिए डाल लिया क्योंकि ताकि उस वाले ब्रांच पे जब भी हम आए तो वो आई कॉमा टी डिटेक्ट हो सके। कहाँ पे डिटेक्ट कर रहे हैं कि सबसे पहले ब्रांच खोलने से पहले हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं, देखो कि अगर I comma T not equals to minus one है, not equals to minus one का क्या मतलब है कि हमने इनिशियली माइनस वन सब में डाल दिया था, अगर माइनस वन नहीं है यानी कि अपडेट हो चुका है, अगर अपडेट हो चुका है तो उस ब्रांच को खोलने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट उसकी वैल्यू को रिटर्न कर दो, रिटर्न कर दिया। अब यहाँ पर क्या है, इफ नॉट टी है, इफ नॉट टी का मतलब है कि अगर टी जीरो हो चुका है, टी जीरो होने का मतलब है कि हम क्या कर रहे थे, पहले छह चाहिए था, दो आ गया, तो अब हम सर्च कर रहे हैं कि अब चार चाहिए, चार फिर चार है, फिर कहीं पे चार मिल गया, तो अब क्या होगा, हमारी इनिशियल वैल्यू अब हमें जीरो चाहिए सम, तो अगर टी जीरो हो जाता है तो हम क्या करेंगे कि अब हमारा आंसर मिल चुका, तो एक और तरीका, तो रिटर्न कर दो वन, तो यहाँ से मेन वैल्यू जो है रिटर्न हो रही है, रिटर्न वन, कि एक तरीका हमें मिल चुका है, तो रिटर्न होगा वो आंसर में प्लस होता जाएगा। और हम एक चीज और चेक करें कि अगर i इक्वल्स टू एन हो जाता है, i इक्वल्स टू एन होने का मतलब है कि हमने सारे ब्रांचेस खोल लिया कि ए वाला भी हो गया, ए वाला भी हो गया, ए वाला भी हो गया, अब हम बाहर चले गए। तो अगर i इक्वल्स टू वन एन हो गया, इसका मतलब है कि यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं मिलेगी, यहाँ से डायरेक्ट रिटर्न कर जाओ, तो रिटर्न जीरो कर दिया, ठीक है। ये मेरा पूरा रिकर्सन का है और छोटी सी डीपी लगाइए, इसको रन कराता हूं मैं। देखो इन क्वेश्चंस को समझने के लिए तुम्हारा रिकर्सन ट्री और डीपी में वैल्यू इनिशियलाइज करना और वैल्यूज को रिटर्न करना समझ में आना चाहिए। अगर तुमने कुछ क्वेश्चंस कर रखे हैं तो तुम्हें बहुत इजी इस तरीके से समझ में आ जाएगा। इसको बिल्कुल सारे ब्रांच खोल के नहीं दिखाया जा सकता। देखो ये टीएलई पता है कब दे रहा था, जब मैं वैल्यूज को रिटर्न नहीं कर रहा था, जब मैं डीपी नहीं लगा रहा था तो टीएलई दे रहा था, तो डीपी लगाने के बाद वो टीएलई नहीं दिया। मैंने सोचा कि बिना डीपी लगाए देखते हैं एक बार होता है कि नहीं, तो बिना डीपी लगाए टीएलई दे रहा था, ठीक है। तो ठीक है, अ, ये मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ठीक है। मैं मान के चलता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आया है, नहीं आया तो थोड़ा सा मेहनत करो, समझ में आ जाएगा, डीपी पढ़ो थोड़ा सा, ओके। चलो मिलेंगे नेक्स्ट।